इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं क्वांट के स्मॉल कैप डायरेक्ट प्लान का। जी हाँ, तो पर्सनल भाई मेरी इसके अंदर एसआईपी चल रही है, तो अभी तक मुझे कितना रिटर्न मिल चुका है, कब से मैं एसआईपी कर रहा हूँ, ये पूरा रिवील करूंगा। साथ में कंपैरिजन करेंगे nippon इंडिया के स्मॉल कैप के साथ में और जितने भी leading other small cap category है उनके साथ में। क्या इस फंड के अंदर रिस्क है, क्या इसके प्रो है, क्या इसके कॉन्स हैं। 2024 के अंदर आप एक एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं इस फंड के अंदर, तो क्या स्टिल ये बेस्ट फंड है, क्या इसको आप कंसिडर कर सकते हैं, ये सब कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। शुरुआत करने से पहले बताना चाहूंगा, ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए, मैं कोई भी यहाँ पे SEBI Registered पर्सन नहीं हूँ। तो भाई आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे दिसंबर 2022 से एक पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी यहाँ पे शुरुआत की थी और अभी तक मुझे 42.84% का सिंपली तरीके से एब्सोल्यूट यहाँ पे रिटर्न मिल चुका है। अगर इसको मैं एक्सआईआर के अंदर कैलकुलेट करूँ तो अराउंड 63% के आसपास ये रिटर्न निकल के आता है। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फंड के एयूएम साइज की। एयूएम साइज से ये पता लग जाता है कि फंड कितना ज़्यादा पॉपुलर है, कितना इसके अंदर पैसा लगा हुआ है। तो भाई शुरुआती दिनों में तो मतलब, जस्ट अगर आप 2 साल 3 साल पहले भी अगर आप देखेंगे तो क्वांट स्मॉल कैप के अंदर इतना ज़्यादा पैसा नहीं लगा हुआ था, लेकिन अभी राइट now भाई पूरी की पूरी अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी उठा लो तो उसके अंदर फिफ्थ नंबर के ऊपर ये रैंक करता है। 17,348 करोड़ से भी ज़्यादा का पैसा अभी तक इसके अंदर इन्वेस्टर का लग चुका है। इसके अलावा भाई अगर मैं रेटिंग्स की बात करूँ तो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म जो है यहाँ पे काफ़ी सारे म्यूचुअल फंड को रेटिंग करते हैं। इसके अंदर फर्स्ट नंबर पे जैसे अगर मैं क्रिजल की बात करूँ तो उसने 4 स्टार की रेटिंग दे रखी है। वैसे अगर आप देखेंगे तो पहले इसने जो है 2023 के अंदर यहाँ पे जो है 5 स्टार की भी रेटिंग यहाँ पे इसको दी थी, लेकिन अभी रिसेंटली इन्होंने लास्ट में जो है दिसंबर के समथिंग इन्होंने रेटिंग जो है डीग्रेड करके 5 स्टार से 4 स्टार कर दी है। वहीं पे अगर मैं वैल्यू रिसर्च फर्म की बात करूँ तो उन्होंने भी इसको जो है 3 स्टार की रेटिंग दे रखी है। ग्रो का जो है खुद का रेटिंग सिस्टम चलता है उनके प्लेटफॉर्म के ऊपर, उन्होंने भी 3 स्टार की रेटिंग दे रखी है। ईटी मनी रैंक जो कि म्यूचुअल फंड प्लेटफॉर्म है, उन्होंने भी यहाँ पे इसको फर्स्ट, अ, रैंक दे रखी है out of the 19 funds. Plus उन्होंने एक कंसिस्टेंसी ऑफ रिटर्न्स के बेसिस पे भी एक 5 स्टार की रेटिंग दे रखी है कि ये फंड हर साल रिटर्न यहाँ पे जनरेट करके देता है। लेकिन अगर आप प्रोटेक्शन की बात करेंगे वॉलेटिलिटी के अगेंस्ट में तो उसका स्कोर इसका थोड़ा सा डाउन जाता है, 2 स्टार की रेटिंग दे रखी है। इसके अलावा भाई पेटीएम मनी ने भी इसको 5 स्टार की रेटिंग दे रखी है और आईएनडी मनी जो एक म्यूचुअल फंड प्लेटफॉर्म है उसने भी इसको 4th number के ऊपर रखा हुआ है। इसके अलावा भाई अगर मैं आईएनडी मनी के अकॉर्डिंग प्रोज की यहाँ पे बात करूँ तो भाई कंसिस्टेंट रिटर्न्स प्रोवाइड करता है, बेंचमार्क को भी बीट करता है, बुल रन में बहुत तेजी से भागता है। कॉन्स तो भाई यही है इसका कि हाई वॉलेटाइल है, प्लस इसका जो रिकवरी का भी जो पीरियड होता है वो काफ़ी ज़्यादा लगता है, मतलब पुअर ट्रैक रिकॉर्ड है इसका। अगर भाई मैं रिटर्न्स के अंदर भी रैंकिंग इसकी निकाल के देखूं, चाहे आप 1 साल का ले लो, 2 साल का, 3 साल का, 5 साल का, 10 साल का, हमेशा ये टॉप 5 कैटेगरी के अंदर हमेशा ये म्यूचुअल फंड रहा है पूरी कैटेगरी के अंदर। पिछले एक साल के अंदर इसने 69% का एनुअलाइज रिटर्न निकाल के दिया है, 2 साल के अंदर 32, 3 साल में 42 और पिछले 10 सालों के अंदर 21% का सालाना यहाँ पे कैगर रेट निकाल के। इसके अलावा भाई ऐसा नहीं है कि इस फंड ने नेगेटिव रिटर्न नहीं निकाल के दिया है। 2019 के अंदर आप देख सकते हैं माइनस चौबीस परसेंट का इसने नेगेटिव रिटर्न बना के दिया था, जबकि जो कैटेगरी एवरेज था पूरी स्मॉल कैप के अंदर वो minus one point one four percent का था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपको रिटर्न्स दिखाई देते हैं वो सी होते हैं, तो ऐसा नहीं है कि हर साल ही आपको जो है एक पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिलेगा। हो सकता है यहाँ पे काफ़ी सारे पीरियड के अंदर आपको नेगेटिव रिटर्न्स भी देखने को मिले। चलिए इसको हम लोग कंपैरिजन कर लेते हैं जितने भी स्मॉल कैप कैटेगरी के जो है यहाँ पे लीडर है, जैसे कि nippon है, H D F C है, S B I small cap है, जिसके अंदर भी बहुत अच्छा खासा यहाँ पे पैसा लगा हुआ है। तो भाई अगर मैं सबसे पहले रिटर्न्स की बात करूँ तो डेफिनेटली क्वांट सबसे आगे रहेगा, क्योंकि चाहे आप एक साल का ले लो, तीन साल का ले लो, पाँच साल का ले लो, अगर आप सी ए जी आर कैलकुलेट करते हो तो चाहे nippon ले लो, एच डी एफ सी ले लो, एस बी आई ले लो, सभी को इसने डेफिनेटली यहाँ पे बीट किया है। इसके अलावा भाई अगर मैं पोर्टफोलियो होल्डिंग्स की बात करूँ कि इसके अंदर कौन कौन से यहाँ पे स्टॉक्स है, तो यहाँ नाइन, यहाँ पे 99 होल्डिंग्स है। अभी राइट नाउ मेजरली ये रिलायंस और जियो को भी यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विस को होल्ड करता है। स्मॉल कैप में आपको बीकाजी फूड्स, आरबी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह देखने को मिल जाएगी। ये इसकी टॉप 5 होल्डिंग्स है। और अच्छी बात है कि अगर आप क्वांट को nippon, H D F C, S B I से यहाँ पे कंपैरिजन करते हैं तो आपको ज़्यादा ओवरलैप देखने को नहीं मिलता है। यानी कि अगर let's suppose small cap category में अगर आपने 2 या 3 स्कीम में भी एस आई पी कर रखी है तो आपको ओवरलैपिंग देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन भाई यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आपने क्वांट के ही दूसरे यहाँ पे फंड के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है, जैसे अगर आप स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट करते हो क्वांट के या एक फ्लैक्सी कैप फंड के अंदर करते हो, तो आप देख सकते हो भाई ओवरलैपिंग जो है 31% की है, तो आपको सिमिलर जो स्टॉक्स है काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे अगर सेम एएमसी की यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्कीम है तो। इसके अलावा भाई अगर मैं रिस्क रेशियो की बात करूँ तो क्वांट के अंदर भाई बीटा आपको एक के ऊपर दिखाई देगा, जो कि डेफिनेटली यहाँ पे ऑब्वियसली बात है रिस्की है। बाकी सभी अगर आप लीडिंग स्कीम का देखेंगे बीटा आपको हमेशा एक के नीचे दिखाई देगा, और जितना आपको स्टैंडर्ड डिविएशन देखने को मिलता है उतना आपको जेएसएन अल्फा यानी कि उसके अगेंस्ट में रिस्क, रिस्क जो एडजस्टेड रिटर्न्स होते हैं वो भी आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर गाइस यहाँ पे मैं ओवरऑल बात करूँ तो अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर एक रिस्की एक हाई रिटर्न वाला यहाँ पे जो स्मॉल कैप फंड तलाश कर रहे हैं तो डेफिनेटली भाई क्वांट उसके अंदर लीडर है, उसके अंदर आप जा सकते हैं। लेकिन इसमें कभी भी लमसम इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहूँगा मैं, हमेशा एसआईपी करना चाहूँगा लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर। बाकी स्टेबल में अगर आप देखेंगे तो आपको nippon वगैरह भी जो अच्छे खासे रिटर्न्स यहाँ पे जनरेट करके देता है, वहाँ पे आपको बीटा भी यहाँ पे कम देखने को मिल जाता है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. आप लोगों की क्या राय है इस स्मॉल कैप फंड के बारे में मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.